बिस्मिल्ला रावान रहीम अस्वाम लेकूम दियर एस्पिरेट्स आज हम नेशनल सेविंग और्गनिजेशन का लेक्चर नुम्बर 19 यानि के नेशनल सेविंग और्गनिजेशन के हम फंक्शन्स पढ़ रहते और इससे पहले हमने जो अफर की जाती हैं नेशनल सेविंग और्गनिजेशन की तरफ से सबसे पहले हमने पढ़ा था डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट्स डी एससी जिसको हमने कहा था उसके बाद हमने पढ़े थे Special Saving Certificates जिनको S.P.C. का हमने और इसके बाद हमने Regular Income Certificates R.I.C. पढ़े और उसके बाद हमने पढ़े थे Saving Account और उसके बाद हमने Special Saving Account के बारे में पढ़ा Special Saving Account और उसके बाद हमने Pension Benefit Account Pensioners Benefit Account तो यह जो Services मुख्तलिफ Primary Services जो के National Saving Organization की है उनके बारे में हमने यह सारी चीज़ें पढ़ी थी उसके बाद बहबूद Saving Certificates थे बहबूद Saving Certificates ठीक है जी और आज हम पढ़ रहे हैं Price Bonds Price Bonds तो यह Primary Services थे Secondary Services में हम आगे चलके बात करेंगे इससे आने वाला भी मज़ीद लेक्चर जो हमारा है वो Price Bonds को लेके चलेंगे और जो Features होते हैं Common इन सारे की सारे Primary Services में जतने भी Certificates इशू किये जाते हैं उनमें Common क्या चीज़े हैं उनके Features क्या हैं तो सारी उनकी जो हैं हम आने वाले लेक्शन में बात करेंगे लेकिन शुरू करेंगे हम Price Bonds को सबसे पहले इंट्रिड़क्शन है Price Bonds कहते हैं किसे हैं और इसकी Denomination क्या है Price Bonds are Be Error Type of Security Be Error का मतलब है कि जिसके पास होगी एक individual buy करता है तो वो ही अगर उसके पास होता है तो वो उसको अगर उसका Price निकलता है तो वो ही रिवार्ड लेगा उसका अगर फ़र्ज किया इस बंदे की Death हो जाती तो इसके किसी बेटे के पास बेटी के पास यही प्राइब पाउंड होगा तो रिवार्ड उसको मिलेगा जिसके पास यह होगा बेरर मीन कि जो इसको होल्ड करा रहा है तो किसी के नाम पे यह इशू नहीं होता बलके ओन कैश होता है बेरर ट्राइफ पाफ सक्यूर्टी अवेलेबल इंदी डिनोमिनेशन दाफ रुपीज यहीं कि प्राइफ बॉन्ड दो सो के भी होते हैं साथ सब चास के भी पंदरा सो के पचातर सो पंदराजार और चालिस हजार के तो यह मुखतलिफ कीमत के मुखतलिफ होते हैं आगे चलके हम इन पे बात करेंगे कि इनकी इनामात कितने होते हैं और पहला और दुसरा वो सारी डिटेल में कम जितनी इसकी मालियत होगी उतन ही उसका अमाउट भी कम होगी इनामे और जितनी मालियत ज्यादा बढ़ती जाएगी और उसका जो प्राइज बॉन्ड जब निकलते हैं उसका, और रिवार्ड भी कदर जदा होतासा हि और इनके फीचेज़ कें है है इस पॉन्ड इस्जू किया जाते हैं फस्किया तू अंड्रीडट वले वाले है तो यह वण से लेके 100 तक फस्किया ईशयू किये गए उसके बाद टूight — जेरो वन से लेके consists of one less than one 10 lakh bonds यानि कि अगर 200 वाला है तो यह सिरीज जो है 10 lakh इसके जो है वो सिरीज एक चलेगी लेकिन एक उसमें से कम होगा यानि कि पूरा 10 lakh उसमें से नहीं होगा बलके इसकी figure यह रहेगा 99999 तो 10 10,9999 बांड इसको किये जाएंगे नो फिक्स्ट रिटर्न इस पेड जिसके पास यह होगा प्राइस बांड उसको कोई रिटर्न नहीं मिलेगा बलके उसकी मालियत जो उसने पे की हुई है वह उसको मिलेगी प्राइस डॉस और हैल्ड ऑन कौर्टली बेसे टू अंडड का है या 40,000 का है तो इनके जो इनामात होते हैं वह कौर्टली बेसेज कौर्टली मीन के थ्री मंथ के बाद आफटर थ्री मंथ इस बाद शाल एंड केश्ट एड पार एनी टाइम आफटर जियर इशू जब यह इशू किये जाएं तो फ़र्द के एक इसेने 40,000 का खरीदा हुआ है बाद तो जब वो चाहें जाके बाद दे और 40,000 ले सकता है आइड पार का मतलब है जितनी उसकी फेस वैल्यू है उतनी उसको मालियत वापस आएगी नेक्स्ट है इस बांड के बांड के बांड कहां से आप बाई कर सकते हैं नमबर वन है Office of the State Bank of Pakistan यानि के Central Bank of State Bank उनके पास से खरीज सकते हैं Banks authorized in this behalf by the State Bank of Pakistan जो authorized bank है वो इसमें जो डील का रहते हैं उन से जाका आप बाई का सकते हैं इसके लावा National Saving Center जो हैं उन से आप खरीज सकते हैं तो यह जो स्लाइड है इसको हम दुबारा आएंगे इस पर बात करते हैं Terms and Conditions क्या होती है The Federal Government may withdraw any of the bonds of circulation time by notification in the official gazette कि यह जो circulate हुए होते हैं इनको किसी भी टाइम अगर Government इसको खतम करना चाहती है तो जिसके पास bonds है वो जाके जमा करवाएंगे और पैसे ले लेंगे और Government उसको खतम भी कर सकती है Second number पर no claim of price on the bonds So with them shall be admissible after the issue of the notification under sub rule तो जब Government इसका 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 कोई इनाम नहीं मिलेगा और ना कोई claim कर सकता है कि मेरा इनाम नहीं मिला या आपने इस दफ़ा उसका कुरांदाजी नहीं की तो यह कहीं से भी आप जाके बाय कर सकते हैं आप पैसे दें और बांड खरीद लें तो इसके लिए कोई ज़रूरी नहीं है कि आप उसके लिए कोई application फार्म वगरा नेक्स एड़ आफ दीज बांड शल बी ओपन तेल सच टाइम आप जाके परचेज कर सकते हैं और यह उस वक्त तक सिल्सरा रहता है जब तक एक बांड वैलिड रहता है यानि कि गौवर्मेंट की स्कीम में यह चल रहता है जब गौवर्मेंट किसी बांड की सकीम खतम करती है तो उसके बाद यह अवेलिबल नहीं होगा नेक्स्ट है इसका फीचर्स में से टर्म कंडिशन में से बांड शैल नॉट बियर इंटरस्ट बट लॉट्स शैल बी ड्रान फर इच सिरीज कौटरली फार प्राइस अन सच डेट ऐस पैसफेड बिलो तो यह जिसके पास होगा उसको कोई इंटरस्ट ने मिलेगा लेकिन जिनका लखी ड्राइब होता है कुटरांदादी जो होती है हर सिरीज के अगेंस्ट होगी जैसे के बात की थी कि 10 लाख एक सिरीज के इशू होते हैं एक सिरीज में तो अगर गुर्मेंट चाती है तो बंद से जैके 10 लाख तक अगर गुर्मेंट इशू कती है 200 वाले ठीक है जी 10 लाख और नेक्स्ट जो है वो 10 लाख से ऑनवर्ड 20 लाख तक तो यह चलता रहता है तो जितने अगर यह सिरीज भी इशू है यह सिरीज भी इशू है एक क्वाटर में तो इसका भी इनाम मिलेगा इसक होगा और वो हम चलके आगे बात करेंगे जो हमने पीछ लाख जो सकैयूल अभी पैंडिंग किया है उसमें यह सारी चीज मैं आपको समझा दूँगा ड्रा का जो सकैयूल है वो किस तरीके से होता है रुपीज 200 वाले जो है 15 डे आफ मार्च यानिके मार्च की 15 जून की 15 स समबर की 15 हर साल यह इनकी कुरांदाज होती है 750 वाले जो हैं 15 डे आफ जैनवरी एप्रेल जुलाई और अक्तूबर इन हर जो चार क्वाटर दिये गया है चार मिने इनकी 15 तारीक को ड्रा होगा 1500 वाले जो हैं वो 15 डे आफ फैबरेरी मैं अगास्ट एंड नवंबर की हर सा और पैच्छतर सो वाले जो हैं फैबरेरी मैं अगास्ट एंड नवंबर हर साल कुरांदाज होगी और जो 15,000 वाले हैं फैबरे जैनवरी एप्रेल जुलाई अक्तूबर एवरी येर उनका भी ड्रा होगा और जो 40,000 वाले हैं उनका ड्रा जो है वो फैस्ट डे आफ जून, सेप्टेंबर, देसंबर और ये चार मिने इनके हर तीन मिने के बाद इनका जो ड्रा होता है दी ड्रास आर हैल्ड अंडर कमन ड्रा मैथर्ड एंड नमबर अफ प्राइज आर सेम फार इच स्रीज हर स्रीज के लिए इनाम एक जैसा रहेगा इट मेंस दैट 50 स्रीज आफ रुपीज 200 जैसा कि मैंने पहले बताया कि 200 वाले अगर इशू किये जाते हैं और 10 लाख इशू किये गया है वो खतम हो गए मजीद लोगों ने बाय करना चाहा तो दूसरी स्रीज शूरी कर दी तो 30 स्रीज 4 पांचवी इस तरीके से अगर 50 स्रीज इशू हुई तो फ कर दो फुज होगा वो तीन लोगों को हर शूरी के अगयंस में दलता है यानि कि अगर सिर्फ एक सीरी इस उए हो ती तो अüzel कि पहले इनाम एक बंदे को मिलता दूसरा नंद तीन लोगों को मिलता चोथा इनाम आगके चलकर हम यह जो हमने पिछला स्कैजूल छोड़ा है उसमें हम डिटेल से बात कर लेते हैं सेकंड प्राइज और सो ओंता नमबर आ और यह 5,000,000,000 का होगा सेकंड प्राइज जो है तीन लोगों को मिलेगा और हर एक को 1,000,000 मिलेगा और इस तरीके से अगर 740 वला है तो जो पहला इनाम है एक बंदे को मिलेगा और उसकी अमांट होगी 10,000,000 और तीन लोगों को जो सेकंड प्राइज पे मिलेगा वो 3,000,000 और जो थर्ड प्राइज होगा वो 1376 लोगों को मिलेगा और 7500 हरे को मिलेंगे और आगे चलके जो 1500 वाला प्राइज होगा पहले जो पहला फास्ट प्राइज है एक बंदे को मिलेगा सेकंड प्राइज तीन बंदों को मिलेगा और थर्ड प्राइज जो है वो 1376 को मिलेगा इसी तरीके से 7515,000 और 40,000 के ये स्काइवल आप देख सकते हैं लेकिन इसको याद या रिटा लगाने की ज़रूरत नहीं है तो ये इस तरीके से प्राइस बांड को जो है तरीका कार होता है किस तरीके से आप बाई कर सकते हैं ये हमने बात की और कितने इनामाद होते हैं कौर्टली बेसे पर इनामाद होते हैं और हर एक स्रीज की जो वन लेस देन 10 लैक उनके जो स्रीज एक में शामिल होते हैं तो उमीद करता हूँ कि ये आपको समझाई होगी और बाकी जो हमारा एडुकेशन का सिस्टम है जो प्राइवेट है हमने काफी सारे कोर्से लांच कर रहे हैं अगर आपके कोई जाने वाले हैं जो पढ़ना चाहते हूं ऑनलाइन और हम उनके अड्मिशन भी किसी यूनिवरस्टी से सर्गोधा यूनिवरस्टी या नमल यूनिवरस्टी या मुख्लिव यूनिवरस्टी से हम अफिलेट करके भीजवा देंगे और अगर वो खुद भी जो अपने तौर पे अड्मिशन बेजना चाहते हैं सिर्फ कोचिंग कलासिज लेना चाहते हैं अपने घर बैठे हुए तो हम complete syllabus जो है उनको lecture wise हर subject का provide करेंगे और फिसे जिन हमारी बहुत कम होगी तो आपके घर में जो दोस्त हैं जो पहले नहीं पढ़ तके या जो अभी पढ़ना चाहते हैं एज बले ज्यादा भी हो गई हो ये कुछ female ऐसी होती हैं जो घर में घर से बार उनको कोई opportunity नहीं होती है और वो education हासल करना चाहते होती है तो आप उनको refer कर सकते हैं हमारे education इस forum को और इस forum को हम मजीद भी बलंदियों तक ले जाएंगे ताके लोगों को ज़्याद ज़्याद ऐसे फाइदा पहुंचे तो आप हमारा तामन कर सकते हैं और दूसरे लोगों के साथ ये forum शेयर कर सकते हैं उमीद करता हूं कि आपका तामन रहेगा हमारे साथ द्वा में याद रखिए खुदा आफेज